सनातन धर्म कुदद के कंड कंड में भगवान को देखता है इसी आस्था से कई देवी देवताओं की भी पूजा की जाती है इसलिए हर देवालायमन विचार वग्यभार को पवित्र वसादने वाली औरजा देने वाले शक्तिस्थल भी माने जाते हैं हर देवी देवता विशेश शक्ति साधना के लिए पूज्य है देव उपासना से कारे विशेश को साधने के लिए बुद्धी और विवेक मिलने की आस्था ही भक्त को देवाले तक ही चलाती है क्योंकि देव शक्ति से जोड़ी यही श्रधा और आस्था सब कुछ संभर्द करने वाली मानी गई है इसलिए यह भी जरूरी है कि देवालाय में पहुँच देव दर्शन की मर्यादाओं का पालन हो यहां बताई जा रही मंदिर में देवी देवताओं के दर्शन की तरीके नकेवल खोद के साथ दूसरों की भी देव वास्था खंडी होने से बचाएंगे बलकि औरों को भी धर्म आचरण के लिए प्रेवत करेंगे मंदिर में प्रवेश करते वक बहुत ही धीमी आवाज में घंटा बजाएं ताकि ज्यादा आवाज से दूसरों का भी देव ध्यान भंग न हो मंदिर के अंदर देव प्रतिमा के सामने जो भी देव विशेश का वाहन हो जैसे देवी का सिंग, श्रिव जी का नंदी, गणेश जी का चूहा आदी के बगल में खड़े होकर दोनों हाथों को जोड़ दर्शन करें दर्शन के दोरान सबसे पहले देव ताके चरणों में नजर को केंद्रित करें फिर भगवान के वक्ष स्थल या चाती पर मन को टिकाए और आखिर में देव प्रतिमा के नेत्र पर द्रश्टी साधुन के पूरे स्वरूप को आँखों वो रदय में उतारें देव प्रतिमा पर दूर से फूलों को फिंके नहीं बल्कि उनके चरण कमलों में स्वयम या पुजारी के जरी अरपित करें ऐसा भी संभर न हो तो फिंठाली में पूजा सामगरी रख सकते हैं अकसर परिजनों को कई मौकों पर घर के बड़े बुजूर्गों से परिवार के अशान्त माहौल या व्यक्तिकत जीवन को सुकूनब्रा बनाने के लिए मन या घर को मंदिर बनाने की नसीहत मिलती है क्या कभी आपने भी इन बातों पर गौर किया है कि आखिर घर या मन को मंदिर से जोड़ने के पीछे असल भावना क्या होती है दरसल इसमें मंदिर से जोड़ी उस खास खूबी की और संकेत भी होता है जो मान सिक्तोर पर सुखी रहने के लिए बेहत जरूरी है मन भग घर के लिए अहम यह बात है शान्ति शान्ति की ही बात करें तो ये देवताव मंदिर की मर्यादा बनाय रखने के अलावा कुछ खास वजहों से भी जरूरी मानी गई है शास्त्रों में बताया गया है कि प्रकृती तीन गुणों से बनी है ये तीन गुण है सत्या सात्विगुण, रजया, रजोगुणी वतम्यता मुगुणी, देवता सत्र गुणों के प्रतीक है इसलिए माना जाता है कि मंदिर की देव मूर्तियों से भी सात्विगुणी उर्जा निकल चारू और फैलती है किन्तु पूजा, केर्तन या आरती को छोड़ दूसरी तरह की अनावशक बातों या अपशब्दों से निकलने वाली रजोगुणी वतमोगुणी उर्जा इसमें रुकावच पनती है इससे भक्तवर्श धालूँ को देविय उर्जा का पूरा लाब नहीं मिल पाता मन की शान्ती के लिए जरूरी है एक आगरता जो मंदिर में शान्ती बनाए रखने से ही मुम्किन है शोर गुल से पैदा किसी भी रूप में कलह देवाले की पवित्र दावो अच्छाय तैता भी कम करता है अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक एवाम शेयर जरूर करें आपको हमारा ये वीडियो किसा लगा ये हमें कमेंट करके जरूर बताए यदि आपने अब तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और भी नए और दिल्चस्प वीडियो देखने के लिए जल्द ही सब्सक्राइब करें